हेलो दोस्तों, आपका फिर से एक वीडियो पे आपका स्वागत है। इससे पहले हम 3rd Practice Test Hindi जो है एक नंबर से लेकर 25 नंबर तक का आलोचना कर चुके हैं। अब हम जो है व्याकरण पार्ट यानी क्वेश्चन नंबर 26 से अंत तक 50 तक जो है आलोचना करने वाले हैं। तो वीडियो को देखते रहिए लास्ट तक, सभी प्रश्न के उत्तर आपको उम्मीद करता हूं समझ में आ ही जाएगा। तो देखते हैं क्वेश्चन नंबर 26। क्वेश्चन नंबर 26, 26 नंबर प्रश्न। इससे पहले एक से लेकर 25 तक आलोचना किया गया है, डिस्क्रिप्शन पे लिंक डाल दे रहा हूं, आप क्लिक करके वहां पर देख सकते हैं आ, एक से लेकर 25 नंबर प्रश्न तक। तो क्वेश्चन नंबर 26, ज्ञान शब्द का विलोम शब्द क्या है? विलोम शब्द यानी जो है विपरीत शब्द, ठीक है। तो ज्ञान शब्द का विलोम शब्द है अज्ञान। यहाँ पर ज्ञानी विज्ञान बहुत सारे दिए, तो ज्ञान शब्द का विलोम शब्द जो है अज्ञान है। क्वेश्चन नंबर 27, नदी शब्द का आ, बहुवचन रूप लिखना है। आप क्वेश्चन को सही तरह पढ़ना, मैं बार बार बोल रहा हूँ क्वेश्चन सही तरह पढ़ना। अगर प्रश्न सही तरह नहीं पढ़ेंगे तो नदी का बहुवचन लिखा है, आप यहाँ पर जो है अलग कुछ पढ़ लेंगे तो आंसर अलग हो जाएगा। तो नदी शब्द का बहुवचन रूप जो है नदियां, और यहाँ पर देखिए दो नदियां दिया है, यहाँ पर एक नदियां लिखा है, यहाँ पर एक नदियां, और कौन सा वाला ठीक है? तो आप कंफ्यूज होंगे। नौ दो में दीर्घईकार है तो यहाँ भी दीर्घईकार में टिक लगा देंगे, लेकिन ये गलत है। जिस समय दीर्घईकारन शब्द जो है बहुवचन होता है तो हर्षईकार होता है। तो नदी का बहुवचन रूप है नदियां, यानी सी नंबर इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट देखते हैं 28 नंबर प्रश्न, खा क्रिया शब्द है और उसका जो है प्रथम प्रेरणार्थक क्रिया क्या होगा? आप खाना पर टिक मत लगाना क्योंकि खाना एक जो है क्रिया है, तो खा क्रिया एक मूल धातु है, तो खा क्रिया का प्रथम प्रेरणार्थक क्रिया जो होगा खाना यानी खिलाना, यानी प्रथम प्रेरणार्थक क्रिया है खिलाना। अगर द्वितीय प्रेरणार्थक क्रिया पूछता तो खिलवाना, तो यहाँ पर प्रथम पूछा है तो खिलाना ही होगा इसका प्रथम प्रेरणार्थक क्रिया। मैं क्रिया पर वीडियो बनाया हूँ ऑलरेडी, आपको डिस्क्रिप्शन पे लिंक मिल जाएगा क्रिया के वीडियो का। क्वेश्चन नंबर 29, माली का स्त्रीलिंग शब्द क्या है? तो माली शब्द, माली शब्द का स्त्रीलिंग शब्द यहाँ पर पूछा है, तो माली का स्त्रीलिंग शब्द है मालिन, ठीक है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 30, माता का पुल्लिंग शब्द। ये तो बहुत ही आसान है, आपको पता है माता का पुल्लिंग शब्द जो है जो है पिता है। क्वेश्चन नंबर 31, बच्चा का भाववाचक संज्ञा रूप पूछा है। आपको संज्ञा का वीडियो भी मिल जाएगा। संज्ञा जो है पांच तरह बांटा गया, जैसे व्यक्तिवाचक, जातिवाचक, समूहवाचक, द्रव्यवाचक और भाववाचक। तो बच्चा शब्द का जो है भाववाचक संज्ञा रूप होगा बचपन, डी नंबर इसका सही उत्तर है बचपन। आप देखना भाववाचक संज्ञा पूछे है, वरना इसे स्त्रीलिंग समझ के फटाफट में ए में जो है राउंड अप कर दें। तो बच्चा शब्द का भाववाचक संज्ञा जो है बचपन। नेक्स्ट देखते हैं question number 32। Question number 32, धो क्रिया शब्द का द्वितीय प्रेरणार्थक क्रिया। यहाँ पर द्वितीय पूछा है, कहीं कहीं पर प्रथम पूछता है, जैसे इससे पहले प्रथम पूछा था, खा का प्रथम प्रेरणार्थक क्रिया, यहाँ पर पूछा है द्वितीय। तो धोना, धुलाना, धुलवाना, ये है प्रथम प्रेरणार्थक, ये है द्वितीय प्रेरणार्थक, ठीक है। जैसे खाना खिलाना, खिलवाना, दौड़ना, दौड़ाना, दौड़वाना।
क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, तैंतीस नंबर प्रश्न है, आजाद शब्द का पर्यायवाची शब्द लिखना है। पर्यायवाची शब्द यानी समान अर्थ व्यक्त करने वाला शब्द जो है, ठीक है। तो आजाद यहाँ पर अधीन पराधीन है, ये जो अधीन पराधीन ये नहीं होगा। तो आजाद शब्द का यहाँ पर विलोम शब्द नहीं पूछा है, यहाँ पर पर्यायवाची शब्द पूछा है। तो आजाद शब्द का पर्यायवाची शब्द है स्वतंत्र। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, लोगों ने प्राण दी, प्राण दिए, लोगों ने प्राण दिए, ज़मीनें नहीं दी, प्राण दिए। ये जो है जननी जन्मभूमि विषय में देखना ये सेंटेंस मिल जाएगा, लोगों ने प्राण दिए। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, सही वर्तनी वाला शब्द है मोहिनी, मोहिनी सारा मोहिनी है, लेकिन सही वर्तनी इसमें आपको जैसे आप पढ़े होंगे नीड के निर्माण में कि उषा की मुस्कान, प्राची से उसका उषा की मोहिनी मुस्कान, फिर फिर तो मोहिनी शब्द जो है यहाँ पर इसका सही रूप है, आ, ए नंबर इसका सही रूप है। हौ में हर्षई और नौ में दीर्घई, ए है इसका सही रूप। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, पुल्लिंग शब्द है, तो चार शब्द दिया है यहाँ पर ए बी सी डी, इसमें से पुल्लिंग शब्द बात, बात जो है स्त्रीलिंग शब्द है, हमें पता है, आ, रियासत स्त्रीलिंग शब्द, अक्सर जो है तो में अंत होने वाला शब्द स्त्रीलिंग, अक्सर, सभी नहीं बोल रहा हूँ मैं, अक्सर बोल रहा हूँ। तो दूध ए भी जो स्त्रीलिंग शब्द है, तो यहाँ पर पूछा है पुल्लिंग शब्द, तो नेत्र जो है पुल्लिंग शब्द है। और एक चीज याद रखिए, नेत्र पुल्लिंग शब्द है लेकिन आंख जो है स्त्रीलिंग शब्द है, आप इसे भूलना मत, आंख स्त्रीलिंग शब्द है लेकिन नेत्र जो है पुल्लिंग शब्द है। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, स्त्रीलिंग शब्द है, यानी इनमें से कौन सा स्त्रीलिंग शब्द है। थर्टी सिक्स पे पूछा था पुल्लिंग शब्द और थर्टी सेवन पे सैंतीस नंबर प्रश्न पे है कि निम्न में से कौन सा स्त्रीलिंग शब्द है, तो नदी, नदी स्त्रीलिंग शब्द है और जितनी नदी है वो भी स्त्रीलिंग है, ठीक है। कि आ, कुछ अपवाद हैं जैसे सिंधु हैं, सोन, ये सारे अपवाद हैं, बाकी के जितने नदी के नाम हैं कि गंगा हो, यमुना हो, कावेरी हो, ये सारे, कृष्ण भी अपवाद में है, ठीक है। तो कृष्ण, सोन, सिंधु ये दो तीन चार जो हैं अपवाद हैं, बाकी सारे नदी के नाम भी स्त्रीलिंग शब्द हैं। तो स्त्रीलिंग शब्द नदी है, पानी पुल्लिंग शब्द है। और एक चीज़ याद रखना, पानी पुल्लिंग शब्द है लेकिन वारिस जो है स्त्रीलिंग शब्द है, ठीक है। तो नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, अठतीस नंबर प्रश्न, छत पर में कौन सा कारक है, यानी ये शब्द जो दिया है इसमें कौन सा कारक है। तो कर्ता कर्म संप्रदान अपादान दिया है। मैं आपको एक एक बताया था जिस समय जो है आ, कारक का वीडियो बनाया था, आपको प्लेलिस्ट पे वीडियो मिल जाएगा कि कर्ता ने कर्म को करण से, संप्रदान को अपादान से, अधिकरण में पर, तो यहाँ पर आता है अधिकरण कारक जो है आ, छत पर कौन सा कारक है, अधिकरण कारक, जहाँ पर जिस चीज़ से क्या होता है ना उसके आधार का बोध होता है। आप जो है कारक का वीडियो देखें, आपको डिस्क्रिप्शन पे लिंक डाल दे रहा हूँ, कारक का वीडियो देख लें, उस पर सभी कारक के विषय में जो है जान पाएंगे और कारक से आपको कोई भी शंका नहीं होगी, कौन कोई भी कंफ्यूजन नहीं होगा अगर कारक से प्रश्न पूछता है। आप बस वीडियो देख लें कारक का वीडियो। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, सकर्मक क्रिया शब्द है। क्रिया का भी वीडियो इससे पहले बनाया हूँ, क्रिया का भी वीडियो डाल दे रहा हूँ, डिस्क्रिप्शन पे लिंक डाल दे रहा हूँ, आप वहाँ पर देख सकते हैं। सकर्मक क्रिया शब्द है तो पढ़ना, भागना, तैरना और कूदना, इसमें से सकर्मक यानी कर्म किसके साथ होगा या फिर होने की संभावना होगी। सकर्मक अकर्मक आप क्रिया के वीडियो से कंफर्म हो सकते हैं। सकर्मक वही होता है जिसके साथ कर्म होता है या होने की संभावना होती है। अकर्मक वही होता है जिसके साथ कर्म हो नहीं होता कि होने की संभावना नहीं होती। आ, हम जो है क्रिया से क्या और किसको, किसे, ये अगर सवाल का जवाब मिलता है तो सकर्मक होता है, तो यहाँ पर नहीं मिलता है तो अकर्मक होता है। तो यहाँ पर दिया है सकर्मक क्रिया शब्द है, तो कौन सा सकर्मक है? तो हम देखते हैं यहाँ पर दिया है जैसे सकर्मक कौन सा होगा, यहाँ पर पढ़ना जो है सकर्मक क्रिया है, ठीक है। भागना, तैरना, कूदना, ये सारे अकर्मक क्रिया है। सकर्मक पढ़ना, क्योंकि क्या पढ़ते हो तो कुछ जवाब आता है, क्या और किसको किसे अगर जवाब आता है तो सकर्मक। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर फोर्टी, चालीस नंबर प्रश्न, अकर्मक क्रिया शब्द है, तो इसमें से कौन सा अकर्मक है? वही फॉर्मूला है, क्या किसे किसको हम पूछना है क्रिया को, ठीक है। तो अकर्मक आप छांट पाएंगे, आप सोचिए अकर्मक कौन सा होगा, मैं आपको टाइम दे रहा हूं, कौन सा अकर्मक होगा, ठीक है। आपको मिला सही उत्तर, चलिए उत्तर मिलाते हैं। तो अकर्मक क्रिया शब्द है, कौन सा अकर्मक क्रिया है ना? हंसना जो है अकर्मक क्रिया है, क्योंकि खाना हम पूछ सकते हैं क्या खाया, क्या पिया, देखना किसे देखता है, ठीक है, किसे किसको, ये सारे शब्द का जवाब मिलता है। तो हंसना, क्या हंसा तो इसे पता नहीं चलता, तो अकर्मक क्रिया वही है, यानी इसके साथ जो है आ, कर्म के आने की संभावना भी नहीं है। क्वेश्चन नंबर 41, इकतालीस नंबर प्रश्न, यह एक वेगवान घोड़ा है, रेखांकित पद क्या है? तो ये जो रेखांकित पद वेगवान घोड़ा, ये क्या है? ये तो संज्ञा नहीं होगा, सर्वनाम नहीं होगा, क्रिया भी नहीं होगा, तो ये विशेषण है। क्यों? क्योंकि घोड़े की विशेषता को बताता है, उसके गुण को बताता है, ठीक है। तो ये एक जो है विशेषण शब्द है, ये है एक वेगवान घोड़ा है, सॉरी घोड़ा नहीं घोड़ा है। क्वेश्चन नंबर 42, गज का समानार्थी शब्द क्या है? तो गोधन, गजधन, बाजीधन, रतनधन खान, जब आवे संतोष धन, सबधन धूली स, धूरी समान। तो किसका दोहा है आपको याद होगा। तो गज का समानार्थी शब्द क्या है? गज का समानार्थी शब्द जो है हाथी है। गोधन, गजधन, बाजीधन, अगर वहां पर बाजीधन पूछता तो हम ऐसा लिखते, ठीक है। तो गज का समानार्थी शब्द जो है हाथी है। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 43, तैंतालीस नंबर प्रश्न, तैंतालीस नंबर प्रश्न, हम सब भारतीय हैं, इसमें प्रयुक्त सर्वनाम, इसमें कौन सा सर्वनाम है? बहुत ही आसान है ये, हम सब भारतीय यानी हम जो है आ, एक सर्वनाम है, ठीक है। यहाँ पर सब भारतीय हैं दिया है, तो हम जो है एक सर्वनाम है। क्वेश्चन नंबर 44, जातिवाचक संज्ञा शब्द, जाति यानी पूरे जाति का बोध होता हो, ठीक है। यहाँ दिया है जैसे सेना, यहाँ पर एक समूहवाचक है, ठीक है। तो पढ़ाई है तो क्रिया है, पानी आ, ये जो है द्रव्यवाचक संज्ञा है, तो जातिवाचक संज्ञा जो है घोड़ा है, ठीक है। जातिवाचक संज्ञा शब्द जो है घोड़ा है। क्वेश्चन नंबर 45, ने किस कारक का चिन्ह है? कर्ता ने कर्म को करण से संप्रदान को ये बताया था, तो आप जो है आंख बंद करके इस पे राउंड अप कर दें, आंख बंद वरना गलत पे जो है राउंड अप कर देंगे, आँख खोल के ही करना, ठीक है। तो नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 46, दुराचार में प्रयुक्त उपसर्ग कौन सा है? उपसर्ग यानी जो पहले आता है, प्रत्यय जो बाद में आता है, ठीक है, ये चीज को रखना। दुराचार यानी उपसर्ग जो है पहले आता है और प्रत्यय जो है बाद में आता है, ठीक है, ये दो चीज को याद रखना। तो दुराचार में प्रयुक्त उपसर्ग है आ, दु, सॉरी दुर जो है ये दुराचार में प्रयुक्त उपसर्ग है। तो क्वेश्चन नंबर 47, लिखावट में कौन सा प्रत्यय है? अभी बोला कि प्रत्यय बाद में आता है और आ, जो उपसर्ग है वो पहले आता है। तो लिखावट में कौन सा प्रत्यय है? तो लिखावट में आवट प्रत्यय है, ठीक है, लिखावट में आवट। आप लिख मत लिख देना क्योंकि यहाँ पूछा है प्रत्यय, तो प्रत्यय कब आता है? बाद में आता है, जो अंत का होगा उसे देख लिखना। अगर उपसर्ग पूछा हो तो पहले का। तो लिखावट में कौन सा प्रत्यय है? आवट प्रत्यय है, ठीक है। तो और एक बात आपको बता दूं, क्वेश्चन नंबर 48, 49, 50 भी डिस्कस करेंगे। तो इससे पहले अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है अभी सब्सक्राइब कर लें और साइड में बेल आइकन प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन क्लिक करें। चैनल नया है तो आप लोगों का सपोर्ट तो बनता ही है। तो नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 48, कक्षा किस प्रकार की संज्ञा है? तो कक्षा, देखिए व्यक्तिवाचक संज्ञा में एक एक चीज बोल रहा हूँ। व्यक्तिवाचक संज्ञा जिससे एक का बोध होता हो, ठीक है, जैसे हम बोले हैं राम सीता जिसका नाम बोलते हैं, कोई एक पहाड़ का नाम बोले, कोई नदी का नाम बोले, किसी एक के नाम का जब बोलते हैं तो व्यक्तिवाचक संज्ञा। द्रव्यवाचक आपको पता है, जैसे पानी, तेल, घी, कोई से द्रव्य पदार्थ का नाम बोलते हैं। भाववाचक संज्ञा जैसे अभी एक शब्द दिया था, कुछ हम पहले डिस्कस कर रहे थे कि बच्चा का बचपन या बूढ़ा का बुढ़ापा दिया था, ये भाववाचक संज्ञा जैसे प्रार्थना है, ये भाववाचक संज्ञा में। तो समूहवाचक संज्ञा जहां पर पूरे समूह का बोध होता है, तो कक्षा जहां टीचर हो, स्टूडेंट हो, सभी हो, तो ऐसे आ, पढ़ने के बहुत सारे साधन हो तो उसे कक्षा बोलते हैं। जैसे टोली, गाय की टोली, चींटियों का पुंज, जैसे बोले पुंज शब्द जो है एक जो है समूहवाचक संज्ञा है। जैसे बोले हम चिड़ियों का झुंड, तो झुंड शब्द जो है समूहवाचक संज्ञा है। सेना की टुकड़ी, तो ये समूहवाचक संज्ञा है। जहां पर पूरे का बोध कराता है, एक समूह, परिवार जैसे बोलते हैं, माता पिता होते हैं, भाई बहन होते हैं, खुद होते हैं आप, तो ये परिवार शब्द जो है एक समूहवाचक संज्ञा है। तो जहां पर एक समूह का बोध कराता है वो समूहवाचक संज्ञा। तो कक्षा भी एक समूह का बोध कराता है, तो कक्षा है एक समूहवाचक संज्ञा। तो नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 49, सोनू बुखार में पीड़ित है, सही कारक चिन्ह लगेगा। अच्छा ठीक है, हाँ ठीक है, तो सोनू बुखार में पीड़ित है, ये जो है सही उत्तर है। क्वेश्चन नंबर 50, सांच शब्द का खड़ी बोली रूप, सांच बराबर तप नहीं, झुंड बराबर पाप, जाके हृदय सांच है ताके हृदय आप। तो सांच शब्द का खड़ी बोली रूप क्या है? न सच, यहाँ पर दिया है जैसे सत्य, तो इसे खड़ी बोली रूप लिखेंगे। सांच शब्द का खड़ी बोली रूप क्या है? न सत्य है। तो दोस्तों वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। नेक्स्ट क्लास और एक वीडियो के साथ आपके साथ फिर से मुलाकात होगी, तब तक के लिए जय हिंद।